Welcome students, आज हम बनाएंगे क्लास टेन के एक्सरसाइज एट के शॉर्ट, वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस को। ओके, यानी क्वेश्चन नंबर यहाँ नाइनटीन। इससे पहले वीडियो में मैंने क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन बनाया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप चाहें तो एक मरतबा उसको देख लीजिएगा। Okay, question number nineteen, very short answer. इसमें तीन पार्ट है, एक M.C.Q वाला है, इसमें चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन करेक्ट होता है, उसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स है, True/False है। ठीक है, तो पहले M.C.Q में देखते हैं क्या है। पहला क्वेश्चन है, if the length of radii of two solid right circular cylinder are in the ratio two is to three. कहा जा रहा है दो सॉलिड राइट सर्कुलर सिलेंडर है, यानी ठोस लंब वृत्ताकार बेलन है, उन दोनों बेलन का या सिलेंडर का रेडियाई का, रेडियाई यानी उनका रेडियस, ठीक है, रेडियस का प्लूरल रेडियाई, उनका रेडियाई या अर्धव्यास का रेशियो या तना तनासुब या अनुपात टू इज टू थ्री है। And their heights are in the ratio five is to three, और उनका लंबाई यानी हाइट का रेशियो या अनुपात फाइव इज टू थ्री है। Then the ratio of their lateral surfaces is, तो उनके लेटरल सरफेसेस का रेशियो यहाँ पे एरिया होना चाहिए, the ratio of their lateral surface areas, ठीक है, उनके लेटरल सरफेसेस एरियाज या पार्श्व तल के क्षेत्रफल का रेशियो या अनुपात कितना होगा। ओके तो स्टूडेंट, जैसा कि ये M.C.Q है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, इसलिए हमें ज़्यादा उसको लिख कर नहीं बनाना, जस्ट हमें रफ बनाना है और उसको हमें जो सही आंसर उस पर हमें टिक लगाना है। ओके, तो मैं ज़्यादा लिखूंगा नहीं, जस्ट आप चाहे तो एग्जाम में भी जो राइट साइड में हम रफ करते हैं, रफ में भी आप इतना थोड़ा सा लिख करके काम चला सकते हैं। ठीक है, तो जैसे कि दोनों सिलेंडर या दोनों बेलन का रेडियस या अर्धव्यास का रेशियो दिया हुआ है टू इज टू थ्री, तो दो सिलेंडर हम दोनों का रेडियस या अर्धव्यास को आर वन और आर टू मान लेते हैं। ठीक है, यानी पहला सिलेंडर का आर वन इज टू दूसरा सिलेंडर का आर टू। ठीक है, ये दोनों का रेशियो दिया हुआ है, अनुपात five two is to three है, टू इज टू थ्री। ठीक है, और दोनों का हाइट का रेशियो दिया तो दोनों का हाइट हम मान लेते हैं, पहले वाले का हाइट एच वन, दूसरे वाले का height H two, H one is to H two ये दिया हुआ है फाइव इज टू थ्री। ओके, तो रेशियो या अनुपात मतलब हमें पता है कि इसका बटा में हम लिख सकते हैं, तो ये बटा अगर हम लिख लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, आर वन बटा आर टू हो जाएगा, इधर भी बटा कर लेंगे तो ये हो जाएगा दो बटा तीन। इसी तरह से इसको बटा कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, एच वन बटा एच टू हो जाएगा इक्वल टू ये बटा में करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच बटा तीन, ठीक है ना। तो अब कहा जा रहा है कि दोनों का लेटरल सरफेस एरिया का रेशियो या पार्श्व तल के क्षेत्रफल का रेशियो या अनुपात कितना होगा। तो चलिए दोनों का हम लेटरल सरफेस एरिया या पार्श्व तल का क्षेत्रफल एस वन और एस टू मान लेते हैं, पहले वाले का एस वन और दूसरा वाला का एस टू, ठीक है। तो रेशियो निकालना है, अनुपात तो हम बटा में लिख ले इसको, ठीक है, बटा मतलब ही उनका रेशियो हो जाएगा। तो पहला वाला का क्या हो जाएगा, लेटरल सरफेस एरिया या पार्श्व तल के क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच होता है, ठीक है। तो यहाँ अलग अलग है तो यहाँ आर वन एच वन हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा two pi R two H two दूसरे वाले का, ये पहले वाले का। तो देखिए यहाँ पर ये two pi two pi cancel हो जाएगा, ये तो सेम है, ये सब खाली चेंज हुआ। अब यहाँ देखेंगे तो ये बटा है आर वन बटा are to है, तो आर वन बटा are to के जगह में हम क्या लिख सकते हैं, दो बटा तीन इंटू एच वन बटा एच टू है, तो इसके जगह में हम क्या लिख सकते हैं, एच वन बटा एच टू कितना, पाँच बटा तीन है, पाँच बटा तीन, ठीक है। ये कुछ भी कटेगा नहीं, मतलब कितना हो गया दो पच्चीस दस और नीचे तीन तिया नौ, तो ये हो जा रहा है एस वन ये बटा एस टू, ये हो जा रहा है दस बटा नौ, मतलब दोनों का रेशियो हो जाएगा टेन इज टू नाइन। अगर इसको हम रेशियो में लिखेंगे या अनुपात में तो ये कितना हो जाएगा टेन इज टू नाइन, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, ठीक है। तो यहाँ पर हम सी में टिक करेंगे, ठीक है, टेन इज टू नाइन, ओके. इसके बाद question number two, if the length of radii of two solid right circular cylinder are in the ratio two is to three and their heights are in the ratio five is to three. बिल्कुल पिछले सवाल के जैसा ही सेम सवाल है uh, कि दो सिलेंडर है इस तरह, दो बेलन है और उनका रेडियाई यानी उनके रेडियस या अर्धव्यास का रेशियो या अनुपात टू इज टू थ्री है और उनका हाइट का रेशियो या हाइट का अनुपात फाइव इज टू थ्री है। सिर्फ चेंज क्या है, then the ratio of their volumes is, तो उनके वॉल्यूम या आयतन का रेशियो या अनुपात कितना होगा ये हमें निकालना है, ठीक है। पिछले वाले सवाल में उनका लेटरल सरफेस एरिया या पार्श्व तल का क्षेत्रफल का रेशियो था और इसमें से वॉल्यूम का रेशियो निकालना, बाकी वो दोनों सेम है, ओके। तो देखते हैं, ठीक है। तो जो दूसरा वाला है, ये दूसरा वाला भी बिल्कुल ये सेम है, आर वन एच टू ये सेम है, टू एच टू थ्री है और ये H one H two H two ये भी बिल्कुल five H two three same same है, ठीक है। तो ये बिल्कुल सेम होगा, सिर्फ हमें वॉल्यूम निकालना है। तो पहले वाले का वॉल्यूम हम चले मान लेते हैं वी वन, दूसरे का वॉल्यूम हम मान लेते हैं वी टू, इन दोनों का बटा मतलब इनका रेशियो या अनुपात होगा। तो वॉल्यूम का क्या रे फॉर्मूला तो वो लगाएंगे, तो पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है ना। तो ये पहले वाले के लिए हो जाएगा तो ये आर वन एच वन हो जाएगा इसके लिए, और दूसरा के लिए होगा तो फिर ये are to का स्क्वायर हो जाएगा और ये एच टू हो जाएगा, ओके। यहाँ भी देखिए आप पाई पाई कैंसिल हो जाएगा, ओके। और यहाँ जो हम वैल्यू लिखेंगे ये हो जाएगा आर वन का स्क्वायर बटा are to का स्क्वायर, तो दोनों का हो जाएगा मतलब आर वन बटा are to का होल स्क्वायर हो जाएगा, ओके। और यहाँ इंटू हो जाएगा एच वन बटा एच टू, ओके। अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे हम, तो यहाँ आर वन बटा are to का वैल्यू कितना था, टू बाई थ्री है, ओके। तो टू बाई थ्री यहाँ पुट करेंगे उसका होल स्क्वायर हो जाएगा इंटू एच वन बटा एच टू कितना, फाइव बाई थ्री। तो ये कितना हो जा रहा है देखिए, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, इंटू पाँच बटा तीन, ये कितना हो गया, चार पचे बीस और नौ तिया सत्ताईस, तो कितना आ गया बीस बटा सत्ताईस। मतलब इसको रेशियो या अनुपात में लिखेंगे तो बीस इज टू सत्ताईस, ठीक है। तो ये हो जा रहा है हमारा आंसर, यानी कौन सा आंसर करेक्ट होगा, ये बी वाला आंसर करेक्ट होगा। ओके, तो यहाँ बी में टिक करेंगे, ये बीस इज टू सत्ताईस। ओके, इसके बाद question number three, if the volume of two solid right circular cylinder are same, कहा जा रहा दो राइट सर्कुलर सिलेंडर है, सॉलिड सिलेंडर है, इस तरह बेलन है, उनका वॉल्यूम या आयतन बराबर है, सेम है, ठीक है। And their height are in the ratio one is to two, और उनका हाइट या ऊंचाई का जो रेशियो या अनुपात है वो वन इज टू टू है। Then the ratio of their length of radii, तो उनके रेडियाई या रेडियस या अर्धव्यास का लंबाई का रेशियो या अनुपात कितना होगा। ओके, तो बिल्कुल देख लेते हैं किस तरह बनाएंगे। तो जैसा कहा गया दोनों का वॉल्यूम सेम है, चले पहले वाला का वॉल्यूम हम मान लेते हैं वी वन और दूसरे का वॉल्यूम है वी टू, दोनों बराबर है इसलिए इक्वल हो गया बराबर, ठीक है। और उनका हाइट का रेशियो दिया हुआ तो पहले का हाइट मान लेते हैं एच वन इज टू, दूसरे का हाइट मान लेते हैं एच टू, ये दिया हुआ है क्वेश्चन में वन इज टू टू। इसको बटा कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एच वन बटा एच टू इक्वल टू हो जाएगा ये वन बटा टू, है ना। और हमें उनका रेडियस का रेशियो निकालना है, पहले वाले का रेडियस आर वन मान ले, दूसरे का रेडियस आर टू, ये एच टू निकालना है कितना होगा, तो ठीक है ये भी निकल जाएगा। देखिए वॉल्यूम दोनों का बराबर तो वॉल्यूम का फार्मूला लगा देते हैं। पहले का वॉल्यूम है, वॉल्यूम का फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, तो ये आर वन हो जाएगा एच वन हो जाएगा पहले वाले के लिए, इक्वल टू यहाँ भी हो जाएगा पाई आर टू का स्क्वायर और एच टू, ठीक है। अब दोनों तरफ देखिए पाई पाई कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से हम इस तरह करेंगे कि ये आर वन को इधर नीचे लेकर आएंगे, ये हो जाएगा आर वन का स्क्वायर, यहाँ पे इंटू ये are to इधर आएगा इक्वल टू के इधर तो नीचे आ जाएगा आर टू का स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू इधर एच टू रखेंगे बटा ये आर एच वन यहाँ इंटू है, इधर इक्वल टू के राइट साइड में आएगा तो इसके नीचे आ जाएगा, ठीक है, यहाँ इंटू यहाँ डिवाइड हो जाएगा, इस तरह कर लेंगे। ओके, अब जो हम वैल्यू पुट करेंगे, यहाँ देखिए पहले आर वन का स्क्वायर बटा आर टू का स्क्वायर, दोनों को एक साथ लिखेंगे तो आर वन बटा आर टू का होल स्क्वायर हो गया। यहाँ पर एच टू बटा एच वन कितना होगा, यहाँ से देखिए एच वन बटा एच टू बराबर दिया हुआ एक बटा दो, तो इसको पलट पलट के अगर हम लिखेंगे तो एच टू ऊपर और एच वन नीचे, तो ये भी पलट जाएगा, दो बटा एक हो जाएगा, है ना, यहाँ क्योंकि यहाँ पे एच टू बटा एच वन है तो ये हो जाएगा कितना दो बटा एक, ठीक है। और अब हम निकालेंगे आर वन बटा आर टू, ये स्क्वायर को हटाएंगे तो आर वन बटा आर टू कितना होगा, ये स्क्वायर हटेगा तो राइट साइड में रूट चढ़ेगा, इस पूरा का रूट दो बटा एक का रूट, तो ये कितना आ जाएगा रूट दो का रूट दो ही होता है रूट टू, और वन का रूट कितना होता है, वन का रूट एक होता है, एक का एक ही होता है, ठीक है। तो आर वन बटा are to कितना आ गया, रूट टू बटा वन, ठीक है। तो यही उसका रेशियो हो जाएगा, आर वन बटा आर टू मतलब ही होता है R one is to R two, तो ये हो जाएगा इसका रेशियो यानी root two is to one, ठीक है। तो ये हो जाएगा करेक्ट आंसर, यानी बी वाला करेक्ट होगा। ओके, तो यहाँ पर हम बी वाले में टिक करेंगे। ओके, एक बात आपको ध्यान देना, मैंने जो कुछ बनाया आप चाहेंगे तो उसको रफ में बना सकते हैं, ठीक है। और अगर आप याद कर लीजिएगा तो डायरेक्ट आंसर में टिक कर सकते हैं, क्योंकि माध्यमिक एग्जाम हो या हाई मदरसा एग्जाम हो, आमतौर पे अगर सेम क्वेश्चन आ जाता है तो आप बस जस्ट बी लिख करके अगर ये लिख देंगे तो वो भी सही हो जाता है। ओके, नंबर मिल जाता है उसमें, लेकिन राइट साइड में रफ में बना देना ज़्यादा अच्छा है अगर टाइम आपके पास रहता है तब। Okay, now question number four, in a right circular cylinder if the length of the radius is half and height is doubled, volume of the cylinder will be. कहा जा रहा है एक राइट सर्कुलर सिलेंडर में लंबवृत्ताकार बेलन में if the length of the radius is half, यानी रेडियस या अर्धव्यास का जो लंबाई उसको हाफ कर दिया जाए, ठीक है। हाफ मतलब आधा कर देना, ठीक है। यानी अगर आर है तो आर को आधा करेंगे, आर बटा दो हो जाएगा। एंड हाइट इज डबल, और हाइट को डबल कर दे रहे हैं, दो गुना कर दे रहे हैं, तो volume of the cylinder will be, तो उस वॉल उस सिलेंडर का, उस बेलन का वॉल्यूम या आयतन कितना होगा, यानी पहले के मुकाबले में, पहले जो था उसके मुकाबले में क्या हो जाएगा, बराबर है, डबल हो जाएगा या आधा हो जाएगा या चार गुना हो जाएगा, फोर टाइम्स मतलब चार गुना क्या होगा, ठीक है। देखें तो चलिए यहाँ पे सिंपली बनाना है कि मान लीजिए पहले जो वॉल्यूम था उसको वी वन नाम दे देते हैं, ठीक है। सेम सिलेंडर सेम बेलन का है, तो पहले का वॉल्यूम का क्या फॉर्मूला था, पाई आर स्क्वायर एच, यहाँ आर वन आर टू लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि सेम सिलेंडर है। ओके, ये पहले का वॉल्यूम है, ठीक है, हमने आर मान लिया है और रेडियस या अर्धव्यास को और हाइट को एच मान लिया, ठीक है। अब हम जो दूसरे मरतबा जो हम निकालेंगे उसका वॉल्यूम, उसका हम नाम देते हैं वी टू। उसमें क्या कहा जा रहा है, वॉल्यूम का फॉर्मूला पाई तो ठीक है, जो रेडियस या अर्धव्यास है इसको आधा कर दे रही है, यानी आर जो था वो आर नहीं रहा बल्कि उसका आधा हो गया, तो आर बटा दो हो जाएगा, आधा मतलब आर को आर दो भाग कर दे रहे, ठीक है, दो हिस्सा कर दे रहे हैं। अब ये आर के जगह आर बटा टू हो गया, अब उसका स्क्वायर हो जाएगा, और इंटू हाइट को क्या कर रहे हैं, हाइट को डबल कर दे रहे, तो दो गुना एच का दो गुना क्या होगा, टू एच होगा, ये कर दे। तो अब ये कितना आ रहा है, नया वॉल्यूम नया आयतन, ये निकालना है, तो पाई इंटू आर का स्क्वायर आर स्क्वायर, ठीक है, बटा दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, इंटू टू एच। यहाँ देखिए यहाँ टू इंटू है, यहाँ दो दो से चार कटेगा तिरछा में, दो दूना चार, तो कितना आ गया पाई आर स्क्वायर एच ऊपर में, पाई आर स्क्वायर एच बटा दो, ठीक है ना। अब देखिए पाई आर स्क्वायर एच क्या चीज़ है, पाई आर स्क्वायर एच ये वी वन है, पहले वाला जो वॉल्यूम है वो है, यानी ये हो गया वी वन बटा दो, ठीक है। तो वी टू कितना निकला, वी टू इक्वल टू निकला वी वन बटा दो। इसका मतलब क्या हो रहा है, जो बाद का जो वॉल्यूम है आयतन है वो पहला वाला जो वॉल्यूम है वी वन वी वन बटा दो हो जा रहा है, मतलब पहले वाले जो वॉल्यूम है आयतन है उसका आधा हो जा रहा है, ठीक है। वी टू जो है वी वन बटा दो हो जा रहा है, पहले वाले वॉल्यूम का पहले वाले आयतन का आधा हो जा रहा है, यानी हाफ हो जा रहा है, ठीक है। तो वहाँ जो करेक्ट आंसर होगा वो हाफ होगा, सी वाला होगा करेक्ट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, हाफ। ओके, सी में टिक करेंगे। Question number five, if the length of radius of a right circular cylinder is doubled and height is half half the lateral surface area will be. कहा जा रहा है इसी तरह एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है, एक बेलन है, लंब वृत्ताकार बेलन है, उसका लेंथ ऑफ रेडियस यानी रेडियस का लंबाई को या अर्धव्यास का लंबाई को डबल कर रहे हैं, दो गुना कर दे रहे हैं, एंड हाइट इज हाफ्ड और उसका हाइट को या ऊंचाई को आधा कर दे रहे हैं, ठीक है। तो the lateral surface area will be, उसका लेटरल सरफेस एरिया या पार्श्व तल का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा पहले के मुकाबले में, बराबर ही रहेगा या डबल हो जाएगा या आधा हो जाएगा या चार गुना हो जाएगा। तो इसको भी इसी तरह से बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमें लेटरल सरफेस एरिया पता करना है ना, तो लेटरल सरफेस एरिया है तो चले पहले जो था उसका लेटरल सरफेस एरिया उसको एस वन नाम दे देते हैं, ठीक है। लेटरल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच, ठीक है ना, पार्श्व तल का क्षेत्रफल ये होता है। हमने रेडियस को आर मान लिया और हाइट को एच मान लिया, ठीक है। अब क्या कहा जा रहा है, जो इसके बाद जो रेडियस बनेगा नया लेटरल सरफेस एरिया, ठीक है, या पार्श्व तल का क्षेत्रफल, उसमें क्या कहा जा रहा है, टू पाई सेम रहेगा, जो रेडियस या अर्धव्यास है ये डबल कर दे रही है, यानी आर के जगह में हो जाएगा अब इंटू करके आर के जगह में डबल हो जाएगा, टू आर हो जाएगा, ओके। फिर इंटू यहाँ इंटू है और हाइट जो है हाइट को आधा कर दे रहे हैं, तो हाइट अगर पहले एच था तो अब हो जाएगा एच बाई टू, आधा हो जाएगा, एच का आधा, ठीक है। तो अब ये जो निकलेगा ये नया लेटरल सरफेस एरिया पार्श्व तल का क्षेत्रफल, उसका हमने नाम दिया एच टू। ये देखिए कितना हो रहा है, तो देखिए यहाँ टू टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ इंटू है, तो कितना हो जा रहा है two pi R into H, तो टू पाई आर एच देखिए सेम हो रहा है, पहले भी था एस वन जो टू पाई आर एच और रेडियस या अर्धव्यास को डबल करके और हाइट को आधा करके करने के बाद भी देखिए सेम हो रहा है, टू पाई आर एच ही हो रहा है, बिल्कुल सेम है, यानी ये बराबर हो जा रहा है एस वन। तो बाद का लेटरल सरफेस एरिया और पहले का लेटरल सरफेस एरिया यानी पहले और बाद का पार्श्व तल का क्षेत्रफल दोनों आपस में बराबर हो जा रहा है, तो दोनों इक्वल हो जाएगा, बराबर है माने इक्वल है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ए, ओके। तो इसमें हम टिक करेंगे पहले वाला ऑप्शन ए में, ओके। इसके बाद बी में क्या है, True/False है, कौन सा सही कौन सा गलत है। पहला देखिए, the length of right circular drum is R centimetre, एक राइट सर्कुलर ड्रम है, ठीक है, एक ड्रम है लंब वृत्ताकार, उसका length of the length of यहाँ पे होना चाहिए रेडियस, यहाँ रेडियस नहीं लिखा हुआ है, The length of radius या अर्धव्यास का लंबाई, ठीक है, इसको करेक्शन कर लीजिएगा, ये आर सेंटीमीटर है and height is H centimetre, उसका ऊंचाई एच सेंटीमीटर है। If half part of the drum is filled with water, अगर ड्रम में आधा पानी भरा हुआ है, हाफ पार्ट यानी आधा पानी भरा हुआ है, देन द वॉल्यूम, या वॉल्यूम लिखा वॉल्यूम होगा, volume of water will be pi r square h cubic centimetre. तो उस आधा पानी का वॉल्यूम, जो आधा ड्रम पानी भरा हुआ उसका volume pi r square h cubic centimetre या घन सेंटीमीटर होगा। ये सही है ना गलत है? तो देखिए बिल्कुल सिंपल ही इसका जवाब है। ड्रम का रेडियस या अर्धव्यास कितना है, आर है, हाइट है एच। तो अगर पूरा ड्रम में पानी भरा रहता है, नहीं पूरा ड्रम का वॉल्यूम या आयतन होता तो वो होता पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना। पूरे ड्रम में अगर पानी होता तो pi r square h cubic centimetre उसका वॉल्यूम या आयतन होता, ठीक है। लेकिन आधा ड्रम में पानी है तो ये आधा वॉल्यूम होना चाहिए, आधा उसका आयतन होना चाहिए, यानी ये पाई आर स्क्वायर बटा आई बाई टू होना चाहिए था। तो दे दिया है पाई आर स्क्वायर एच, तो ये गलत है, ठीक है। ये पूरे ड्रम में अगर पानी रहता है उसका वॉल्यूम है, ठीक है, तो ये तो गलत है क्योंकि आधा पानी भरा हुआ है, तो ये फॉल्स पहला वाला, ठीक है। अब दूसरा वाला, if the length of radius of a right circular cylinder is, यहाँ लिखा हुआ जेड यूनिट, ये जेड नहीं बल्कि टू होगा, ओके। तो एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है, लंबिताकार बेलन है, उसका रेडियस या अर्धव्यास का लंबाई दो यूनिट है, दो इकाई या दो एकक है। The numerical value of volume and, यहाँ पे लेटरल होना चाहिए, उसको लिख लीजिएगा, लेटरल सरफेस एरिया या पार्श्व तल का क्षेत्रफल of cylinder will be equal for any height. तो किसी भी ऊंचाई के लिए उस सिलेंडर का वॉल्यूम या आयतन और उसका लेटरल सरफेस एरिया यानी पार्श्व तल का क्षेत्रफल, ये दोनों आपस में इक्वल होगा, बराबर होगा। ये होगा या नहीं होगा, चलिए देख लेते हैं। तो देखिए पहले क्या है कि उसका रेडियस यानी आर का वैल्यू दिया हुआ है टू यूनिट या दो इकाई या दो एकक, ठीक है, रेडियस या अर्धव्यास। तो उसका हम वॉल्यूम निकाल ले, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, pi r square h, pi r के जगह में टू वैल्यू पुट करेंगे, pi r square into h, height हम एच मान लेते हैं, चले, ठीक है। तो ये कितना हो जा रहा है देखिए, दो का स्क्वायर चार होगा, four pi h, four pi h, number को पहले लिख लेते हैं, ठीक है। इतना वॉल्यूम हो जाएगा, इतना क्यूबिक यूनिट या घन एकक, ठीक है। और लेटरल सरफेस एरिया मान लीजिए एस, उसका फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच, तो आर के जगह में कितना हो जाएगा, टू, टू इंटू एच, ठीक है। तो ये कितना हो रहा है, या टू इंटू करेंगे दो दूना चार हो जाएगा, फोर पाई एच, इतना स्क्वायर यूनिट या वर्ग एकक। देखिए दोनों सेम हो रहा है, हाइट कुछ भी रहे, यहाँ पे दोनों का वॉल्यूम यानी आयतन और उसका पार्श्व तल का क्षेत्रफल या लेटरल सरफेस एरिया दोनों सेम आ रहा है, four pi h four pi h दोनों इक्वल है, बराबर है, तो दूसरा वाला जो है वो ट्रू होगा, ओके, ट्रू।
तो ये दूसरा वाला जो है ये ट्रू होगा। ओके, इसके बाद आते हैं तीसरे सी में, फिल इन द ब्लैंक्स, खाली जगहों को भरना है। पहला क्या है, the length of a rectangular paper is L units and breadth is B units. एक रेक्टेंगुलर पेपर है, आयताकार एक पेपर है, उसका लंबाई एल यूनिट या एल इकाई या एल एकक है और ब्रेथ उसका चौड़ाई बी यूनिट या बी इकाई या बी एकक है। The rectangular paper is rolled and a cylinder is formed of which perimeter is equal to the length of the paper. क्या कहा, कहा गया कि उस रेक्टेंगुलर पेपर या आयताकार पेपर को मोड़ करके एक सिलेंडर बनाया गया, जिस सिलेंडर का पेरीमीटर, जो उसका नीचे का जो पेरीमीटर है या परिधि है, वो इक्वल होगा उस पेपर का लंबाई के। ठीक है, तो कहा जा रहा था lateral surface area of the cylinder is खाली जगह इतना स्क्वायर यूनिट। तो उस सिलेंडर का लेटरल सरफेस एरिया या पार्श्व तल का क्षेत्रफल कितना वर्ग एकक होगा। ठीक है, इसको मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने इंट्रोडक्शन में ही बताया था कि इस तरह का एक पेपर होता है, रेक्टेंगुलर या आयताकार पेपर, इसी को मोड़ कर क्या बनता है, हमारा सिलेंडर बनता है। ठीक है ना, तो इसका लंबाई दिया हुआ है, ये लंबाई जो एल यूनिट है, एल एकक है। ठीक है, और इसका चौड़ाई जो है ये बी यूनिट या बी एकक है। ठीक है, इसी को मोड़ करके जो है इस तरह से, इस तरह से जब हम मोड़ेंगे तो ये मोड़ कर ही ये क्या बनता है, एक सिलेंडर बनता है। ओके, इस तरह से मोड़ कर, तो जब हम मोड़ेंगे तो इसका देखिए आप, ये जो नीचे वाला है इसका जो रेडियस ये बनेगा नीचे सर्कुलर या वृत्ताकार, जो इसका नीचे वाला बेस होगा वो एक वृत्ताकार होगा, सर्कुलर होगा। ठीक है ना, और इसका लंबाई टोटल कितना होगा, इसको अगर हम टोटल यही इसका पेरीमीटर या परिधि है, ठीक है ना, इसी को अगर हम खोलेंगे तो कितना हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा इसका लंबाई के। ठीक है ना, तो पेरीमीटर बराबर क्या हो जाएगा, इसका लंबाई। ओके, और इस सिलेंडर का हाइट कितना होगा, तो हाइट तो होगा जो इसका चौड़ाई है इतना ही हाइट होगा उसका। ठीक है, जो इसका चौड़ाई है बी यूनिट, ये चौड़ाई है, यही उसका हाइट होगा जब हम इसको खड़ा करके इस तरह रखेंगे। ठीक है, तो हमें पता है कि लेटरल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है। लेटरल सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है, हमने मैंने लिखा था टू पाई आर एच। तो ये जो टू पाई आर है ये असल में क्या है, पेरीमीटर है या परिधि है, इंटू एच मतलब हाइट। ठीक है ना, ये मैंने फॉर्मूला में लिखा था। तो पेरीमीटर यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो इसे पित्ता का आयताकार जो पेपर है इसका लंबाई के बराबर एल हो जाएगा पेरीमीटर, और हाइट कितना हो जाएगा, जो इसका चौड़ाई है यानी बी। तो इन दोनों को इंटू करेंगे तो एल इंटू बी इतना यूनिट स्क्वायर यूनिट ये हो जाएगा उसका पार्श्व तल का क्षेत्रफल या लेटरल सरफेस एरिया। ओके, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, L into B. Okay, L into B square unit. उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, The longest rod rod that can be kept in a right circular cylinder having the diameter of 3 centimeter and height of 4 centimeter, then the length of the rod is इतना सेंटीमीटर। कहा जा रहा है कि एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है, उसका डायमीटर या व्यास तीन सेंटीमीटर है और उसका हाइट चार सेंटीमीटर है, उसमें सबसे लंबा कितना बड़ा रड यानी एक रड रखा जा सकता है, ठीक है, उसका लंबाई निकालना है। तो देखिए आपको लगता होगा कि जो भी एक राइट सर्कुलर सिलेंडर जैसा होगा अगर वो, तो उसमें सबसे लंबा रड हम रख सकते हैं, जितना उसका हाइट होगा उतना ही बड़ा हम लिख सकते हैं, यानी चार सेंटीमीटर जैसा ही रख सकते हैं। लेकिन मैं अभी आपको दिखा दूंगा कि नहीं, उसको तिरछा तिरछा अगर हम रखेंगे तो तिरछा में हम सबसे बड़ा रड रख सकते हैं। तो तिरछा कितना होगा मैं आपको यहाँ दिखा दे रहा हूँ। तो देखिए इस तरह का एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है, इसका हाइट जो है हाइट चार सेंटीमीटर है और इसका जो नीचे डायमीटर है या व्यास है ये तीन सेंटीमीटर है, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो रड हम इसके अंदर रख सकते हैं वो इस तरह हाइट के बराबर नहीं बल्कि तिरछा तिरछा ऐसे रख सकते हैं, ये सबसे बड़ा रड होगा, ठीक है। तो ये इसका लंबाई हमें पता करना है कि ये कितना होगा, बिल्कुल इजी निकाल सकते हैं। देखिए ये जो इस तरह का अगर हम देखेंगे तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल या समकोण त्रिभुज बन गया, यहाँ पे 90 डिग्री हो गया, ठीक है। ये इसका हाइट हो जाएगा, ये एच या हाइपोटेन्यूज जो जिसको हम बोलते हैं वो हो गया, और ये इसका बेस हो गया बी, ठीक है, तीन सेंटीमीटर। तो पीथागोरस थ्योरम के हिसाब से या पीथागोरस प्रमेय के हिसाब से हम इसका ये निकाल सकते हैं, जो इसका सबसे बड़ा वाला साइड जिसको हम सॉरी ये जो ये परपेंडिकुलर हो गया, ये हो गया हाइपोटेन्यूज या इसका कर्ण, ठीक है। तो ये इसका क्या फॉर्मूला होता है, रूट ओवर ये जो है इसका हाइट चार पी का स्क्वायर यानी चार का स्क्वायर प्लस ये तीन का स्क्वायर होता है बी, ठीक है ना, बेस इसका निकालेंगे ये हो जाएगा हाई, इसका हाइपोटेनस या तिरछा कर्ण है, तो ये कितना हो जाएगा चार का स्क्वायर सोलह प्लस तीन का स्क्वायर नौ, तो सोलह नौ ये हो जाएगा पच्चीस, तो पच्चीस का रूट कितना होता है पाँच सेंटीमीटर, यानी सबसे बड़ा उसके अंदर हम रड पाँच सेंटीमीटर लंबा रख सकते हैं, ओके। तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच centimetre. Okay, next question, if the numerical values of volume and lateral surface area of a right circular cylinder are equal, का जरा एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है, लंबवृत्ताकार बेलन है, उसका वॉल्यूम और उसका लेटरल सरफेस एरिया यानी आयतन और पार्श्व तल का क्षेत्रफल, ये दोनों आपस में इक्वल है, उनका जो वैल्यू है वो बराबर है आपस में, ठीक है। Then the length of diameter of cylinder is, तो उस सिलेंडर का डायमीटर या व्यास का लंबाई कितना यूनिट या कितना एकक होगा। तो देखिए स्टूडेंट ये भी बहुत इजी सवाल है, ठीक है। क्या कहा गया, वॉल्यूम और उसका लेटरल सरफेस एरिया, ये दोनों इक्वल है आपस में। वॉल्यूम इक्वल टू मान लीजिए लेटरल सरफेस एरिया ए सी है, ठीक है, इसको मान लीजिए दोनों सेम है। तो वॉल्यूम का क्या फॉर्मूला होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता, पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। इक्वल हो जाएगा लेटरल सरफेस एरिया पार्श्व तल का क्षेत्रफल कितना होता है, टू पाई आर एच होता है, ये दोनों आपस में इक्वल है, तो यहीं से हम निकाल लेंगे।
कि ये क्या हो रहा है, पाई पाई कैंसिल हो जाएगा दोनों तरफ की, कोई सब इंटू, यहाँ भी सब इंटू, एच एच दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा। और एक एक आर को अगर हम कैंसिल करेंगे, यहाँ आर है यहाँ आर स्क्वायर, एक एक आर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचेगा आर, इधर बचेगा टू, तो आर बराबर हो जाएगा टू यूनिट या टू दो एकक, ठीक है। तो आर अगर रेडी, रेडियस या, या अर्धव्यास अगर दो यूनिट है तो फिर उसका डायमीटर कितना हो जाएगा या व्यास कितना हो जाएगा, इसका डबल हो जाएगा दो दूना चार, ठीक है, यानी चार एकक हो जाएगा उसका डायमीटर या व्यास, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे डायमीटर ऑफ सिलेंडर या सिलेंडर का व्यास फोर यूनिट। ओके, तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा। Thank you.